BITV चैनल पर आपका स्वागत है। BITV यूट्यूब चैनल पर सब्सक्राइब करिए, बेल आइकन दबाएं।
ओके तो हमें क्या करना है? आप BILDER हो। ओके अब हम क्या करते हैं? हम रोल चेंज करते हैं। मैं आप हूँ और आप BILDER हो। मैं आप हूँ, एक अभी करता हूँ और आप BILDER हो। ओके तो अभी मेरे स्टाइल से जाते हैं आप।
ओके
मेरा स्टाइल ये है कि हम मिले थे 2020 में।
ओके
2020 में हम मिले थे। मिले कैसे? तो वहाँ वह किसी रेफरेंस से, किसी पब में वगैरह हम मिले थे। बाद में हमारी दोस्ती हो गई। हमने अच्छा एक फैमिली के साथ डिनर को भी गए थे। ओके ये आपको करना पड़ेगा। आप समझ लीजिए, पहले आपका बॉन्डिंग अच्छा करना पड़ेगा।
ओके
उससे ये होता है जीरो रिपीटिंग, उससे ये होता है जीरो रिपीटिंग। मैं क्या करता हूँ, जैसे ये BILDER मिल गया ना, तो पहले मैं, मैं मेरे तरफ से मैं कितना अच्छा हूँ, मैं क्या हूँ, सब दिखाता हूँ। आज ये गाड़ी लेके जाओ, कल वो गाड़ी लेके जाओ, कल बाइक लेके जाओ, मतलब समझता रहे बाप रे, आप एल आई सी एजेंट हो, क्या करते हो। वो होने के बाद मैं कोशिश करता हूँ मेरे वाइफ को बोलने को, उसको फोन पे बात करो उसके वाइफ से, चलो बाहर जाते डिनर के लिए, और बोलते तो सर आज मुझे एक अवार्ड मिला है, सेलिब्रेशन करते, झूठ का अवार्ड, मुझे कहाँ मिला अवार्ड, और मैं डिनर का प्लान, आप ये कर सकते कि नहीं? आप किसी भी इंसान को बोल सकते कि नहीं आज मेरे को सेलिब्रेशन करना है, चलो होटल में जाते, कर सकते हैं क्या नहीं? ट्राई तो करो, मगर उससे बॉन्डिंग बढ़ती है। होटल का बिल कितना आएगा? छह हजार, सात हजार, स्टार होटल में गए तो बारह हजार, उससे ज्यादा तो बिल नहीं आएगा। अब मेरी बॉन्डिंग बन गई, अब ये मेरे अच्छे दोस्त बन गए, ये मेरे साथ ऐसे खड़े होते, हम ऐसे बातें करते हैं। ओके, तो हम दोनों तरफ से लेंगे। आप ही आप बोलोगे मेरे पास इतना ये नहीं है, मैं डायरेक्टली नए BILDER के पास गया था, ऐसे भी लेते हैं हम, दोनों टाइप के लेते। तो अभी हमारे अच्छे पहले दोस्ती है। अभी मैं आता हूँ, ओके, आपका नाम देते हैं रमेश, ओके सिंपल। तो क्या चल रहा है रमेश?
बस बढ़िया चल रहा है और बता पानी
वेरी गुड। अरे मैंने सुना प्रॉपर्टी बहुत ऊपर जा रही है, मतलब प्रॉपर्टी के प्राइसेस बहुत अच्छे बढ़ रहे हैं,
बहुत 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 बड़े प्राइसेस तो।
तो मुझे प्रॉपर्टी में यस, तो मुझे ऐसा लग रहा है कि कोरोना के बाद प्रॉपर्टी के प्राइसेस बहुत बढ़े हैं, बराबर है?
कोरोना के बाद तो बहुत बड़े।
मतलब मुझे बताओ कि अभी जो तुम्हारे पास जो प्रोजेक्ट चल रहा है, जो तुम अभी कर रहे हो, तो क्या है उसमें रेट अभी क्या चल रहा है, मतलब कैसे, क्या मुझे लेना चाहिए?
आपको हंड्रेड परसेंट लेना चाहिए लेना चाहिए।
लेना चाहिए। ओके, तो मतलब मुझे एक बात बताओ, अगर मुझे वो प्रोजेक्ट में लेना चाहिए या फिर तुम जो प्रोजेक्ट बना रहे हो, ओके, तो उसमें कैसा है, मतलब क्या रेट है, क्या चल रहा है?
हम्म। जैसे अभी ये प्रोजेक्ट चालू हो रहा है तो अभी क्या है कोविड के बाद क्या है प्रोजेक्ट प्राइस बढ़ेंगे तो आप पहले से बुक करवा देते हो तो तू तो मेरा फ्रेंड है यार।
हाँ आप बोलो बोलो, कंटिन्यू करो। हाँ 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 ओके
तो तुझे क्या है पचास लाख अभी इन्वेस्टमेंट कर तुझे साठ सत्तर लाख रुपए हो जाएँगे गारंटी है मेरी। बीच में तुझे तो बीच में निकाल दूँगा मैं तुझे।
ओके ओके, मतलब, मतलब मुझे एक बात बताओ, जो आपका जो प्रोजेक्ट है, आपको BILDER ऐसे ही बोलते हैं?
हाँ।
BILDER आपको ऐसे ही बोलते हैं? क्या बोलते हैं BILDER?
बोलते हैं ना भाई तू अभी इसमें इन्वेस्टमेंट कर दे तुझे बीच में प्रोजेक्ट में से निकाल देंगे।
हाँ बराबर। BILDER।
वन मिनट ओके तो BILDER आपको ऐसे ही बोलते हैं कि ये प्रोजेक्ट में से पैसा इन्वेस्ट कर, मैं तो उसको बना के दे दूंगा, निकाल के दे दूंगा।
वो तेरी मर्जी है, करना नहीं करना तेरी मर्जी है, बता रहा हूँ।
हाँ बता रहा हूँ। ओके तो मुझे एक बात बताओ कि तुम्हारा जो फ्लैट है वो कितने में जाएगा मुझे?
अभी पचास लाख है, पोजीशन के टाइम पे हमारी प्राइस अस्सी लाख होगी, पर हम BILDER कोटा में तुझे सेवेंटी लाख दे देंगे।
बराबर है। तो इनकी कॉस्ट क्या है अभी इन्होंने बताई? ये two B H K, Two B H K, okay.
fifty lakhs two B H K.
तो ये हमें फ्लैट मिल रहा है टू बी एच के, जिसका कॉस्ट ये दे रहे पचास लाख।
हाँ, आपको कस्टमर को अभी सिक्सटी फाइव है।
हाँ मेरे को सिक्सटी फाइव है। तो यहाँ पे to be H K flat पचास लाख से ऊपर कौन है आपके एरिया में? To be H K flat पचास लाख से ऊपर वाले हैं, बराबर है। हमारे इधर डेढ़ करोड़ के नीचे एक भी फ्लैट नहीं आता है two B H K, minimum one point five crore. Okay तो आप कौन से एरिया से?
गुजरात से।
तो यहाँ पे इतने सस्ते हैं।
अरे इससे भी सस्ते हैं, तीन थ्री बी एच के फ्लैट की वैल्यू नहीं है।
ओके तो हम ठीक है, तो ये फिफ्टी लाख का मैंने हमने एग्जांपल ले लिया है, फिफ्टी लाख का ले लिया है। तो सर मेरे पास तो फिफ्टी लाख नहीं है।
तो मैं तुझे कहाँ बोल रहा हूँ, तुझे ये तो खाली बता रहा हूँ, आपने पूछा था बता।
नहीं नहीं, मगर मुझे लेना है, मगर मुझे लेना है, मगर मेरे पास फिफ्टी लाख नहीं है, मगर मुझे लेना है
हाँ, तो फिर तुझे कस्टमर तरीके से लेना पड़ेगा ईएमआई से, जो हम
ईएमआई से। तो कैसे ले लूं ईएमआई से? मैं कितना डाउन पेमेंट करूं? पांच लाख,
डाउन पेमेंट तुझे कस्टमर में सिक्सटी लाख में पड़ेगा।
ठीक है, सिक्सटी लाख पकड़ लो, चलेगा मुझे। तो सिक्सटी लाख में से मैं पांच लाख का डाउन पेमेंट करता हूँ, फिफ्टी फाइव लाख का लोन लेता हूँ।
हम्म,
फिफ्टी फाइव लाख के लिए forty two thousand five hundred का ईएमआई आएगा बीस साल के लिए।
नहीं, हाँ, अभी तो हर साल पंद्रह लाख देना है ना, क्योंकि चार साल लगेंगे पोजीशन के लिए।
हाँ तो ठीक है ना, मेरा लोन तो चालू हो जाएगा ना।
नहीं, लोन कैसे चालू हो जाएगा?
क्यों?
सिक्सटी लाख रुपीस में दे रहा हूँ तो मैं आपको बाद में पेमेंट लूंगा ना, पहले पेमेंट नहीं लूंगा। फिफ्टी लाख दूंगा तो एडवांस पेमेंट लूंगा।
मतलब मैं आपको पूरा पैसा दूं?
हम्म, फिफ्टी लाख दोगे तो आपका बुकिंग पूरे पैसे में होगा।
नहीं नहीं, मेरे पास तो पैसा है ही नहीं ना सर।
हाँ, तो आप पूरा लोन करवा सकते हो,
ठीक है, तो मुझे एक बात बताओ, हम मेन पॉइंट पे आते हैं। अभी तो मेरे पास पैसा नहीं है, मतलब मैं फ्लैट नहीं ले सकता आपके हिसाब से, नहीं ले सकता है, ठीक है।
नहीं ले सकते।
अभी हम आपके इन्वेस्टमेंट पे आते हैं। ओके, ये जो जमीन थी, ओके, ये आपका बिजनेस है, बराबर है।
हम्म, हम्म, बिजनेस है,
तो ऐसा आपने कितने प्रोजेक्ट में अभी पैसा लगाया?
चार पांच प्रोजेक्ट में चल रहा है,
चार पांच प्रोजेक्ट में आपको ऑलरेडी पैसा लगा हुआ है।
लगा हुआ है।
ओके, उसकी वैल्यूएशन क्या है?
वैल्यूएशन तीन सौ चार सौ करोड़।
तीन सौ चार सौ करोड़ की आज की वैल्यूएशन है।
हम्म।
क्या आप ऐसे चुटकियों में उसको आज बेच भी सकते हैं?
नहीं, हम जैसे स्टार्ट करते ना तो ट्वेंटी फाइव परसेंट बुकिंग होता है ना, तभी हम स्टार्ट करते प्रोजेक्ट, नहीं करते।
तभी आप स्टार्ट करते, तब तक स्टार्ट नहीं करते। अभी इसकी वैल्यू जो आपको तीन सौ चार सौ करोड़ थी, बराबर है, ये आपने कब परचेस किए थे?
हम्म। वो हमारा दो हजार पंद्रह में परचेज।
दो हजार पंद्रह में कितने में परचेस किए? तीन सौ में।
नहीं नहीं, तीन सौ करोड़ में नहीं, जमीन के पैसा हमारा सारा निकल गया, जो भी है खाली प्रॉफिट ही पड़ा है
नहीं ठीक है ना, वो कितने में परचेस किया था?
वो सौ करोड़ रुपए में।
सौ करोड़ में। तो अभी एक मुझे बात बताओ, एज अ BILDER आपका ये प्रोफेशन और आपका ये बिजनेस है, जो आपके सौ के तीन सौ हो गए इमीडिएटली कितने साल में हो गए?
हम्म।
पांच साल में,
हम्म, सात साल में
सात साल में आपके जो सौ करोड़ थे उसके तीन सौ करोड़ हो गए।
तीन सौ करोड़,
मतलब ये तीन सौ करोड़ के भी सात साल में मेरे हिसाब से हो जाएँगे आ, कितना हो जाएँगे? नौ सौ करोड़।
नौ सौ करोड़।
गारंटेड
गारंटी नहीं है, गारंटी नहीं है,
गारंटेड नहीं है मगर नौ सौ करोड़ गारंटेड फिर भी हो जाएँगे। तो तो हम बिल्डिंग क्यों बना रहे हैं?
फिर भी हो जाएँगे,
तो हम बिल्डिंग क्यों बना रहे हैं?
उसमें ज़्यादा प्रॉफिट मिलता है।
तो आपको कितना हो जाएगा?
यही यह बिल्डिंग बनाने के बाद ही प्रॉफिट बोला है
ओके तो आपका कहना यह है कि जब आप बिल्डिंग बनाओगे उसके बाद वो बेचोगे तब जाके वो प्रॉफिट होगा।
हाँ, तब जाके प्रॉफिट होगा होगा।
बराबर है? तो मैं आपको दो चीजें बताता हूँ। ये सारा पैसा आपका जो इसमें जो प्रॉपर्टी में फंसा हुआ है, क्या कोरोना के टाइम पे इसने आपको मदद किया? कोरोना के टाइम पे आपने कुछ माल बेचा?
नहीं, कोरोना के टाइम पे कुछ ना काम चालू किया, हाँ इफेक्ट हुआ कि फ्लैट कम बिके और आफ्टर सिक्स मंथ सब रिकवर हो गए और ज़्यादा रेट में मेरा माल बिका।
कुछ इफेक्ट इफेक्ट हुआ आपको कुछ?
कोरोना में टाइम में दिक्कत हुआ छः महीने आठ महीने,
तो कोरोना के टाइम पे आपको दिक्कत हुआ, मगर कोरोना के टाइम पे आपने माल थोड़ा अच्छे रेट में बेच दिया,
नहीं कम रेट में बेचा है, नो लॉस नो प्रॉफिट में भी बुकिंग करवा दिया है।
कम रेट में बेचा आपने। ठीक है, तो अभी हम फास्ट ट्रैक पे आते हैं। तो मैं कहना ये चाहता हूँ, आपने जो पैसा इन्वेस्ट किया हुआ है, ये सारा पैसा इसी में डाला आपने?
हाँ, सारा पैसा हम खुद का पैसा ओनली फॉर हम बिल्डर लोग हैं, हम खुद का पैसा खाली लैंड में लगाते हैं और कंस्ट्रक्शन का पैसा हम मार्केट में से और पब्लिक में से लेते
ये बराबर है। तो मैं ये चाहता हूँ कि आपने अपने जिंदगी का जो भी आपने आज तक जो अर्न किया है, आपने पहले 25 करोड़ से चालू किया होगा, फिर आपका 50 हुआ, 50 का 100 हो गया, 100 का 300, या चलते आ रहा है, ये आपका फैशन, ये पैटर्न चलते ही आ रहा है, चलते आ रहा है, ये शायद 1500 करोड़ तक भी जाएगा।
हैं। चलते आ रहा चलते चलते आ रहा है, जाएगा
मगर वहां पे इफ नाम का एक वर्ड है, और आप ये कोई भी प्रॉपर्टी इमीडिएटली बेच नहीं सकते, क्योंकि वहां पे इनकम टैक्स ऑफिसर बैठा है आपका कैपिटल गेन टैक्स लेने। तो आपका ये जो है, ये पैटर्न जो है, ये बिजनेस है। ओके, मैं ये चाहता हूं ये और बढ़े। ये जो आप 300 करोड़ बोल रहे हो ना, उसके 900 करोड़ होंगे, ये इफ नहीं होंगे ही। ये 900 अगर मैं माल बनाता हूं उसको बेचता हूं, वो 1500 करोड़ होंगे, इफ नहीं होंगे ही। मगर जो डर है ना, होंगे क्या नहीं होंगे, इसके लिए मैं चाहता हूं 80% हम पैसा रोलिंग करेंगे। क्या करेंगे दोस्तों? 80% पैसा हम रोलिंग करेंगे हमारे बिजनेस में, मगर 20% पैसा मैं चाहता हूं आप सिक्योर करें।
ट्वेंटी परसेंट कैसे?
ओनली 20%। वो 20% मैं इस प्रकार से सिक्योर करना चाहता हूं, जबकि ये आपका बिजनेस है, ओके, जहां पे आपने पूरा पैसा लगाया हुआ है, ओके, वो पैसे से आप अपना बिजनेस कर रहे, मगर आपको मालूम नहीं कि कोरोना के टाइम पे नहीं बेचा गया, कोरोना के टाइम पे आपने लॉस में बेचा,
नहीं, नो प्रॉफिट में बेचा।
वही हो गया ना, नो प्रॉफिट मतलब लॉस।
हम्म।
ओके, आपने लॉस में बेचा, मगर ये इसमें आ रहा हूं, वन मिनट, ओके, तो आपने लॉस में बेचा या फिर आपने नो प्रॉफिट में बेचा, मगर साइमल्टेनियसली फ्यूचर इससे भी बड़ा कोई हमारे पर डिसीज आ जाता है, क्राइसिस आ जाता है, तो मैं ये चाहता हूँ ट्वेंटी परसेंट इस प्रकार से हम सिक्योर करें, वो एक सेकंड इनकम आपका बन जाए, वो भी गारंटेड टैक्स फ्री।
कैसे?
ओके, तो मैं ये चाहता हूं आपका अगर मैं ट्वेंटी परसेंट निकालू तो कितना हो गया आपके इनकम ऐसा, आप टर्नओवर मत बोलो, that is our your turnover.
अच्छा अच्छा,
आपका इनकम कितना है?
अभी इनकम हमारा है पाँच करोड़ मान के चलो।
पांच करोड़। अगर आपका पांच करोड़ इनकम है, ये पांच करोड़ प्रॉफिट आप घर पे लेके आते हो, बराबर है, सारा ऑफिस एक्सपेंसेस वगैरह से जाने के बाद, मगर वो पांच करोड़ शायद लास्ट ईयर वो तीन करोड़ पे आ गया था कोरोना की वजह से, बराबर है।
हम्म, आज तीन करोड़ पे आता है,
मैं ऐसा चीज देना चाहता हूँ, पांच करोड़ में से ट्वेंटी परसेंट मतलब आपका कितना हो गया?
वन करोड़।
वन करोड़। वन करोड़ एक मन की शांति के लिए रखो, जहां पे आपको पता है ये पैसा मिलेगा ही, टैक्स फ्री भी मिलेगा, गारंटेड भी मिलेगा, हर क्राइसिस में भी मिलेगा, मैं रहूं ना रहूं तो भी मिलेगा, और fix income tax free return आपको लाइफ टाइम आएगा। मतलब मेरा कहने का मतलब ये है, अगर हम एक करोड़ रुपया बाजू में सिक्योर करते हैं, इन केस चौबीस घंटे बाद भी कुछ हो जाता है तो नॉमिनी विल गेट एक सौ दस करोड़।
ऐसी कौन सी प्रोडक्ट है?
सुनो सुनो, एक सौ दस करोड़। मुझे एक बात बताइए, आपको एक एक सौ दस करोड़ के प्रॉपर्टी परचेस करने के लिए क्या लगेगा?
पेमेंट, पेमेंट लगेगा और टैक्स भी लगेगा।
कितना पैसा लगेगा एक सौ दस करोड़ की प्रॉपर्टी लेने के लिए अकाउंट में?
एक सौ चालीस करोड़,
सुना, इनका एक सौ दस करोड़ की प्रॉपर्टी मार्केट में खरीदने के लिए इनको कितना पैसा लगेगा? टैक्स भी जाके वो प्रॉपर्टी परचेस कर सकते हैं। मैं चाहता हूं कि मेरे पास वो एक करोड़ का भी लेंगे ना, तो उसका टोटल मैं अगर रिस्क कवर का भी प्लान करूं, मैं फैमिली प्रोटेक्शन की भी बात करूं, कितना रिस्क कवर बेटे का सम एश्योर्ड बेटे का एक करोड़ प्रीमियम के लिए?
बारह करोड़,
बारह करोड़, साढ़े बारह करोड़, साढ़े बारह करोड़ की आपकी जो वैल्यू आज की बन जाती है वो गारंटेड में रहेगी। ट्वेंटी फोर आवर्स में भी अगर कुछ हो जाता है तो भी नॉमिनी को, आपके फैमिली को ये करने की जरूरत नहीं कि अभी एक एक प्रॉपर्टी बेचे, क्योंकि घर नहीं चल रहा है सारा, तो आपके पास ये दिमाग में था, उनको नहीं आता है धंधा करना। मगर वो जो साढ़े बारह करोड़ मिलेंगे उसके छह टक्का कितना हो गया?
छह टका सेवन बहत्तर लाख।
बहत्तर लाख। वो साढ़े बारह करोड़ अगर वो एल आई सी से नहीं लेते, वहीं पे रखते हैं, तो बहत्तर लाख जिंदगी भर उनको मिलेगा।
जैसे आपने एल आई सी का नाम लिया ना, बोलता इंश्योरेंस की बात मत कर।
नहीं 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 नहीं, ठीक है
नहीं नहीं, आप मेरा ऑब्जेक्शन बता रहा हूँ, पार्टी का ऑब्जेक्शन बता रहा हूँ, तू एल आई सी की बात मत करो, वो चार पाँच टके जितना है वो अपने इंटरेस्ट नहीं है।
ठीक है, एक लास्ट वाला मैं बताता हूँ, मेरे को एक सवाल का जवाब दो, आपके सारे सवाल और एंड। मेरा सवाल ये है कि मेरे को ऐसी जगह पे पैसा इन्वेस्ट करना है, ऐसी जगह पे पैसा इन्वेस्ट करना है, मेरी कंडीशन चार है। मैं मेरे इनकम में से टैक्स पे करने के बाद पैसा आया है तो मैं चाहता हूं मैं बिल्कुल भी टैक्स नहीं दूंगा, point number one. Point number two, मेरे पैसे की पूरी की पूरी गारंटी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया ने लेनी चाहिए। ओके। पॉइंट नंबर थ्री, मेरा पैसा जहां पे भी रखो वो बढ़ना भी चाहिए। ओके, तो ये सारी जो मेरी बातें हैं, मैं कहाँ पे इन्वेस्ट करना चाहिए? मेरे को गारंटेड चाहिए, मेरा पैसा जहां पे भी रखो गारंटेड बढ़ना चाहिए, कभी भी लॉ माइनस नहीं जाना चाहिए, उसकी गारंटी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया नहीं लेनी चाहिए, और वो पूरा पैसा टैक्स फ्री चाहिए।
ये मैंने नहीं पूछा है।
नहीं नहीं, आपको मैं पूछ रहा हूँ, आप बिल्डर हो ना, मैं कहाँ पे रखूँ?
हाँ आप कहीं भी लगा सकते हो पीपीए पे वगैरह जो भी
नहीं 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 नहीं, पीपीएफ पे कैसे लगाऊँ? पीपीएफ पे लिमिट है और पीपीएफ पे कैसा लगाऊँ?
लिमिट है। कोई भी म्यूचुअल फंड में लगा लीजिए।
अरे म्यूचुअल फंड में गारंटी किधर है? कहाँ पे लगाऊँ? म्यूचुअल फंड में तो गारंटी नहीं है।
नहीं बैंक में नहीं।
बैंक में किधर एक साल की भी गारंटी नहीं है, दूसरे दिन अलग इंटरेस्ट रहेगा, बैंक डूबती भी है।
बैंक में एक साल की भी गारंटी।